उमिक्रोन जदों की लगया के करोना ता खत्रा टल गया एक नवा वेरियंट आगया दुनियाच उमिक्रोन इस देश्च्वी यानि के पारच्वी पता लगया है के बैंगलोर चागेने केसिज सो हून एक नवा खत्रा आगया साड़ेकॉल पहली ता चीज गल कर लिए अपाँ वैक्सीन्स दी क्योंकि इस साड़ी सब तो वदिया जे कोई साड़ेकॉल चांस है इस तो बचन्दा उस सिरफ वैक्सीन है सेंटर सरकार ने कई चिर पहला किया सिगा के कती दिसंबर 2001 तक पूरी इंडिया दी एडल्ट पॉपिलेशन यानि के 18 साल तो वद्धे लोग वैक्सीनेट हो जणगे आज दी गल करिये तक 84 पॉपिलेशन लोग ही एडल्ट पॉपिलेशन इंडिया दी नूँ फर्स डोज मिली है ते 50% यानि के अद्धी पॉपिलेशन नूँ भी हजे सेकेंड डोज नहीं मिली है सो वद तो वद जी अपना एक पॉजिटिव या सकरात्मक एस्टिमेट भी लाईए तावी कत्ती दिसंबर तक पहली डोज ही 100% नूँ पूरी हो सकती है दूजी नहीं होगेगी ते हुन क्योंकि एक नवा वेरियेंट आ गया है जो कहा जा रहे है कि इम्युनिटी नूँ इन्वेड कर सकता है और तंक आ मतलब समझ रिये यानि कि यह तो वुजिट पहले हो चुक है तो वी फोड़ी इम्युनिटी आख़िया है या वैक्सिनेशन न्या तवी इम्यूनिटी नहीं है हैं उन्हों एवेड करके तो अन्हों दुबारा कोविड दे सकदा है हजे ए नहीं पता है किन्हा इंफेक्शियस या डेडली है ए वेरियंट उन्हों कुछ टाइम लगेगा लेकिन ए जानना जरूरी है कि कोविड दुबारा हो सकदा है सो जे तोसी दोनों वैक्सिन लेवी चुके हो ताँ वी एक वार फेर समा आ गया है कि आपा सेफटी फर्स्ट प्रिवेंशन इस बेटर देन क्योर उन्हों दुबारा अपनाई है क्योंकि हून असी टिले पै गई गई है देखो जे एक चीज सानू दुबारा हो सकदी है ते असी ओदेकारन हस्पताल जावांगे ओदेच बहुत फर्क है इससे लिए में क्या के हजे वी वैक्सिनेशन ही सब तो वधिया तरीका है क्योंकि कोविड दुबारा हो जाना ते जेड़ी सानू वैक्सिनेशन इम्यूनिटी दित्ती है ओ most probably scientists दे ही कहरे ने कि सानू hospitalization या मौत दा खतर है ओ कट जेगा असी second wave जड़ी इंडिया जिन्नू अपा कहरे सिगे अप्रहल मई दे नेडे तेडे जो इस साल सिगी ओ दा एही कारण सिगा कि जड़ा delta variant उसवेल ले आया सिगा ओ बहुत खतरनाक सिगा पर एवी गल कर लिए कि इंडिया जे इन्ना जादा नुकसान होया तुसी जिन्ने भी इस से ले देख रहे हो तो नू भी पता है कि जे तोड़े कार्च नहीं तोड़ी जान पछान चाहे हो जे लोग जरूर सिगे जिना दा कोई ना कोई जी या था हस्पताल सिगा या उदी मौत होई या उन्नों बेडली हस्पताल सिगा ओक्सीजन ली लड़ना पहरे है सिगा ते एही सब तो वड़ा कारण है कि delta variant या जड़ी second wave सी ओदेच इंडिया दा इन्ना नुकसान होया क्योंकि ना सिर्फ केस बहुत जादा वद गए सिगे ते ओव वेरियंट बड़ा डेडली सिगा लेकिन साड़ा जड़ा medical system है साड़े हस्पताल उना ते pressure बहुत जादा आ गया सिगा इन्ना जादा जो कदी पहला हिस्ट्रीच देखनों नहीं मिलया ऐसे करके ना बेड मिल रहे सिगे ना उक्सीजन एवी गल कर सकते हैं कि इंडिया ने पहली wave तो बाद भी अपना लेसन नहीं सिखे आते कोई त्यारी चंगी नहीं कीती उमीद है जे तीजी वेव आंदी है तां एहो जी सानो सिचुएशन दुबारा नहीं देखनी पहेगी लेकिन क्योंकि साथी vaccination हुन हो रही है तां करके उमीद ए है एही डॉक्टर भी कहरे ने कि शायद तीजी वेव इन्ना नुक्सान नहीं करेगी हुन गल कर लिए दुनिया पर दी देखो ए गल कई वार World Health Organization WHO कह चुकी है कि जद तक पूरी दुनिया सेफ नी है ताथ तक कोई भी सेफ नी है कई देशा ने बहुत कमाल दी vaccination कर लिए बूस्टर डोस भी देनी स्टार्ट करती है लेकिन फेर वी COVID तो नहीं बच पा रहे ने क्योंकि ओ vaccination अपनी तक कर रहे है लेकिन जड़े गरीब देश ने या जड़े देश खुद प्रोड्यूस नहीं कर रहे है वैक्सीन ओना कोल जद वैक्सीन नहीं जा रही है ता नमे variant भी बन रहे हैं केस भी वदने ने जीमे की आफरिकाच होया एफरिकाच vaccination बहुत कट है उननों वैक्सीन मिली ही नहीं है क्योंकि यो खुद प्रोड्यूस नहीं कर दे ते एही कारण है के वाइरस एक बॉडी इच रहे के जदो देख दे है की immunity की कर सकती है या की कर रही है उदों ओ अपने आपनों चेंज कर दे है जिननों असी mutation कह द बस देश है यानि के लोड तो वद वैक्सीन इस वेले इंडिया प्रोड्यूस कर पा रहे है खास करके हूँन जोदो को वैक्सीन नों वी डवल्यू एच यो वलो मानता प्राप्त हो गई है तो ए बहुत जरूरी है पहली गालता ताकि आप आप दुनिया चे हौडी हौड कोविड खतम कर पाई है जोदो कोविड आया सिगा दोजार उन्नीच दोजार वीच इंडिया चाया ओदिनार हुन दुबारा दोजार इकी मुक चला है पर कोविड के ते नहीं जा रहे है नवे नवे वेरियंट बन रहें ने ते आप बन दे वी रहेंगे क्योंकि जिनने वाइरस हुन दे ने उना दिये प्रापर्टी हुन दिये ओवी एक लिविंग बींग ने ते उना नुए पता है कि जे कोई चीज उननू रोक रही है पर मार नहीं पारी ता ओ अपने आप चाहे हुजी चेंजिस कर लेंदे ने कि अपना एक नवा रूप बना लेंदे ने जो मैं तो अनू वेरियंट दी गाल समझा रहे हैं इस कारके वाइरस नू रोकना खतम करना एको तरीका है कोविड नू खतम करनदा जे असी इनू सिरफ रोक पार है या खतम नहीं कर पारे ता एसे तरह होर वेरियंट अपने बनाउंदा रहेगा एदि छोटी जी साइंस तो अनू यह मैं चीज दास दमा के जेड़ा वाइरस दे बाहर एक प्रोटीन दी कवरिंग हुंदी है प्रोटीन स्पाइक जिन्नू कहा जानदा है ओही पहला जाके टकराओं दी है साड़े वाइट ब्लाड सेल्ज नाल या साड़ी इम्यूनिटी नाल जे मैं सरहलपा शा तो जे वाइरस फिर नमें तरीक के लावद है अपने स्पाइक प्रोटीन जेड़ा ओदे बार है ओदे छोटे छोटे चेंज कर दे जीदे नाल ओफिर दुबारा इंपक्ट पा सकता है इफेक्टिव बन जानदा है जो वेरियंट दी गाल हुई एससे लिए री जनु कई साल लग देने ए वैक्सिन इनी छे थी कीमे बन गई सवाल ठीक है पर यह दे पिछे वी जेड़ी मैं स्टडी कीती साइंटिस्ट दे आर्टिकल्स या ओनदी स्टडीज ओधी गाल ए है कि जेड़ा ए वाइरस है जो एदी वाइरस दी फैमिली या ओ नवी नहीं ह वाइरस ही ओ वाइरस है, जीदे करके सानु होर बहुत ब्मारिया हों दिया ने ए थे तक की जुकाम, common cold भी ओ वीज़िए कोरोना वाइरस फैमिली दा है ते क्योंकई वाइरस है जो अपने हमनु मूटेट करता है एस करके ही common cold या जुकाम दा भी अस तर कोई अिलाज नही पुन चांदा, कोल्ड नाल या जुकाम नाल मौत नहीं उन दिये, पर कोविड उसी फैमली दाइक वाइरस है, सो पहला ही ये दी बहुत नॉलेच सी, इस ते बहुत रिसर्च होरी सी, लेकिन क्योंकि इनने पूरी दुनिया नों इंपक्ट कीता है, इसलिए वर्ल्ड वाइड कोलाबरेशन्स हुई हैं, साइंटिस दिया, ते फंडिंग हुई, जीदे करके ये वैक्सीन जल्दी बनी है, अगली गाल कर लिए कि की ये नमा वेरियंट फड़ेया जान्द है, जी बिल्कुल, RT-PCR टेस्ट बिल्कुल एफेक्टिव है, डबली ओएचो ये कह चुक है, अगली गाल जड़ी सा नू सार्या नू शायद परिशान कर दिया, ये अफेक्ट कर दिया, ओ ये है कि ट्रैवल बैन लगने लगेने, दुबारा तो देशाच, डबली ओएचो ने इस वर पहली वार किया है कि ट्रैवल बैन्स दा कोई जादा फर्क नहीं पैना, अपसी पहला भी ये देख चुके हैं, वाइरस ट्रैवल करदा रहेगा, इस करके असी पहला तो सिक्के ट्रैवल बैन नहीं, लेकिन जड़े पबलिक हेल्थ मेजर्ज, हर कंट्री च इननी एडवर्टाइजिंग होई कि आपा सोशल डिस्टेंसिंग करिये, हाथ तो ये, मास्क लाइए, सैनिटाइजर वरतिये, या वैक्सीन लाइए, ओ चीज जारी रखनी बहुत ज़रूरी है, अखीर च तो अनू जान्दे जान्दे एग आलदास दुआ, कि इस वेले साड़ी टेस्टिंग भी कट है, सो जे तीजी वेव हुन आवी चुक किया, या ओमीक्रोन लेके आऊगा, तावी हो बहुत छेती डिटेक्ट नहीं होरी, ते ए इंडिया एक वार फेर गलती ही करू इस वेले जे मैं गल करा, दस हजार तो वी कट डेली के आरेने, पर टेस्टिंग बड़ी कट है, जून्च जित्ते ती लख टेस्ट रोज होरे सेगे, इस वेले जे मैं गल करा, इंडिया सिरफ 11 लख दे नेडे टेस्ट ने, यानि के इकतिहाई, सो इस करके टेस्टिंग कर पर नहीं जरूरी है, ओमिक्रॉन तो डरंदी लोड नहीं, लेकिन साफदानी बरतंदी बहुत लोड है, वैक्सिनेशन करवान दी लोड है, तीजी वेव अपा ना ओन देए, सरकारा नूता एक अदम चकने ही पैणगे, पर असी भी चकी है, ते उमीद कर देए, इस रिप झाल